जय जिनेंद्र बंधुओं, आज हम पारस चैनल के माध्यम से एक ऐसे स्थान का आपको दर्शन कराने जा रहे हैं जो कि इस पंचम काल में भी जहाँ पे अतिशय विद्यमान है और वहाँ पर समोसरण लगता है। Jhansi जिले के अंतर्गत Jhansi से 120 किलोमीटर दूर एक छोटा सा गांव है और जिस गांव का नाम है Todi फतेहपुर। उस Todi फतेहपुर में हर माह के कृष्ण पक्ष में बारस, तेरस, चौदस अमावस्या के दिन मेला लगता है। सैकड़ों की संख्या में वहां भक्त आते हैं और अपनी मन की मुरादें पाके जाते हैं। आज भी जब पार्श्वनाथ भगवान की अतिशयकारी प्रतिमा का मंदिर जो कि Todi फतेहपुर में विराजमान है और जहां पर जब दरबार लगता है उस दरबार में हम प्रश्न करते हैं और हमें उन प्रश्नों का उत्तर मिलता है। और Todi वाले बाबा का तो ये चमत्कार है कि रोते रोते आते हैं और हंसते हंसते जाते हैं। आपने अपने जीवन में अगर Todi फतेहपुर के दर्शन नहीं किए हैं तो जरूर एक बार जाना और पार्श्वनाथ भगवान के दरबार में जाकर के श्रीफल अर्पण करके अपने मन की मुरादों को पाना। एक ऐसा दरबार जहां सब बीमार व्यक्ति आता है वो स्वस्थ होके जाता है, जो लंगड़ा के आता है वो चल के जाता है। कहते हैं किसी का कैंसर ठीक हो रहा है, कई प्रकार की आदि व्याधि दूर होती है। ऐसा दरबार Todi वाले बाबा के दरबार में आप जरूर आएं और आइए हम वहां तोड़ीपुर वाले बाबा के प्रवचन और आपको वहां के दर्शन कराते हैं।
पारस चैनल के माध्यम से आप देखते रहिए Todi वाले बाबा अक्षयकारी भगवान पार्श्वनाथ भगवान के दर्शन कर अपने जीवन को धन्य करें। जय जिनेंद्र।
उत्तर प्रदेश के जिला Jhansi में मऊरानीपुर के समीप स्थित अतिशय क्षेत्र Todi फतेहपुर एक ऐसा अद्भुत क्षेत्र है जहां देवभूत अतिशयों का आज भी प्रत्यक्ष देखा एवं अनुभव किया जा सकता है तथा जहां मात्र वीतरागी जिनेंद्र भगवान के अलावा अन्य किसी भी प्रकार के मिथ्यात्व पोषक देवी देवताओं की पूजा भक्ति आदि न होती है और न ही प्रत्यक्ष अथवा परोक्ष रूप से ऐसी प्रेरणा दी जाती है, बल्कि दृढ़तापूर्वक गृहीत मिथ्यात्व पोषक क्रियाओं, रागी देवी देवताओं आदि की मान्यता को छुड़ाकर वीतरागी देवशास्त्र गुरु का सदाचारी श्रावक बनने का रास्ता बताया जाता है। क्षेत्र पर आज भी रत्न वृष्टि देखने को मिलती है। वर्ष 2021 के भाद्र पक्ष में क्षेत्र पर अढ़ाई द्वीप विधान संपन्न किया गया। नियम, त्याग, पवित्रता एवं श्रावकों द्वारा लगातार एक अन्न का भोजन किया गया, जिसके फलस्वरूप हवन की पूर्णाहुति के कुंड से लगातार घी का निकलना प्रत्यक्ष चमत्कार को दर्शाता है।
जो खोटे कर्म तुम्हारे साथ हैं वे तुम्हारे साथ चले जाएंगे, लेकिन ये अटल मलिया नहीं जाएंगे, न महल जाएगा, न ये माया जाएगी तुम्हारे साथ, यहीं पड़ी रहेगी। जो तुमने जितना द्रव्य खरीद लिया वो भी यहीं पड़ा रहेगा। तन का कपड़ा तुम्हारे साथ में नहीं जाएगा, जाएगा तो खोटे भाव तुम्हारे साथ में जाएंगे, जाएंगे तो तुम्हारे कर्म तुम्हारे का साथ जाएंगे। जो तुमने अधर्म का मार्ग पकड़ा वो तुम्हारे साथ जाएगा। तो मालूम ना मालूम कहाँ निगोद में जाओगे कि निगोदिया बनोगे कि व्यंतर बनोगे, क्या बनोगे, विष्ठा में लौटोगे, कहाँ कहाँ तुम्हारी ये जीव की पर्याय पहुंचेगी। समझो वहाँ जब देखोगे तुम्हारी हमें विष्ठा में लौटने पड़ा है, हमने कैसे कर्म किए, तो एक खोटे कर्म वहाँ लौटाते हैं। और जब तुमने अच्छे धर्म कर्म करोगे, अच्छे रास्ते पर जाओगे, अच्छे मार्ग को पकड़ोगे, तुम किसको सजाना। देखो अपने शरीर को तो सजा लिया, ठीक है सजा लीजिए, लेकिन तुमने धर्म के आभूषण को नहीं सजा पाया।
धर्म के जो तीन रतन हैं, तुमने उसकी माला को नहीं पहन पाया। बंधु समझो, यदि मुझको ज्ञान होता तो मैं भगवान के दर्शन से पार हो जाता। हमको ज्ञान होता तो उनकी भक्ति से पार हो जाता। यदि ज्ञान होता तब से पर्याय को बदल देता। बंधु, जब मनुष्य तप करता है तो कुछ दिखाई नहीं देता, ये शरीर पत्थर बन जाता है। समझिए, ये पत्थर बन जाता है शरीर, तब इस पे ओले सोले सहन नहीं होते हैं, ये कुछ नहीं बिगाड़ पाते हैं। वो उपसर्ग सहन कर लेता है जीव, तभी पार हो पाता है। इसलिए बंधु समझो, इस पुद्गल के दो किनारे होते हैं, एक मिथ्यात्व मार्ग, एक सम्यक मार्ग। अब चलो कौन किनारे से चलना है, समझिए। इसलिए बंधु अपने अंदर की गहराई का पता लगाइए। देखो, मनुष्य की गहराई इतनी है कि उस किसी ने था नहीं ले पाया। जिससे सागर की गहराई का था नहीं ले पाया तो मनुष्य के अंदर की भी गहराई का पता नहीं आया कितनी गहराई है। सागर की कीमत नहीं होती है जैसे पुद्गल की कीमत नहीं होती है। बंधु समझो बड़े ज्ञान से। आज चारों तरफ देखो, हमें कोई मनुष्य या कोई ज्ञानी चोखा दिखाई नहीं दे रहा है, खोटा दिखाई दे रहा है। क्यों? ये तुम स्वयं समझो। इस भरत क्षेत्र के अंदर महान तपस्वी ज्ञानी बैठे हुए हैं, लेकिन वो भी नजर में नहीं आ रही है। <coughs> समझो, मैंने भरत क्षेत्र को छाना चारों तरफ से, तो मैंने पारस से बात की, पारस इस भारत के, के अंदर तो कितने तपस्वी ज्ञानी जीव हैं, लेकिन क्या करें, अपना तप कितना दिखा रहे हैं, कितना ज्ञान दिखा रहे हैं, लेकिन इनके अंदर के भावों की माया तो सही नहीं है। क्या किया जाए? पारस ने कहा, जो सीधे मैंने आते ही छान लिया था, इन्हें सुधार का रास्ता दिखाया जाए तो इतने विघ्न आएंगे कि मनुष्यों को मनुष्य रास्ते पर नहीं लगने देगा। आज का मनुष्य रास्ते पर लगना नहीं चाहता, देखा देखी में चला जाता है, क्योंकि जो ऐसी माया चारों तरफ चल रही है जिससे मनुष्य अपनी माया का रूप धर के भगवान के रास्ते पर नहीं आने देते हैं। बड़े बड़े प्रश्न करते हैं, लेकिन किसी ज्ञानी ने अपना प्रश्न मंच नहीं किया। श्रावक के प्रश्न मंच का तो उत्तर दे दिया, लेकिन अपने तखत पर बैठकर अपना उत्तर नहीं ले पाया। किस बात का ज्ञानी बताओ, किस बात का ज्ञानी है वो जिसने अपने जीवन का उत्तर नहीं ले पाया? इसलिए बंधुओं, प्रश्न मंच अनेक लगते हैं, ज्ञान की धारा चारों तरफ से फैल रही है, लेकिन भगवान के रास्ते पर ज्ञान की धारा किसी की नहीं है। चारों तरफ देख लेना, स्वयं की धारा पर है। क्योंकि आज ज्ञानी के अंदर एक भेद छिपा हुआ है। यदि हम श्रावक को सही रास्ते पर लगा देंगे तो ये फिर मेरे पास कैसे आएगा?
देखो ये स्वयं की सोच है, लेकिन ये सोच नीची है, ऊंची नहीं है। अरे ये सोचना क्या है, आए या ना आए, यदि उसका जीवन अच्छे रास्ते से पार होता है तो तुमको हमेशा याद करेगा, आए या ना आए। आने से कोई लाभ नहीं है, वो तुम्हारा ध्यान हमेशा करेगा। अपने ज्ञान के चक्षु को जगाओ कि जब तुम रास्ता सही दोगे, स्वार्थ तुम्हारे पास में नहीं होगा तो सही रास्ता मिल जाएगा, तो भाई मनुष्य चलता जाएगा और ध्यान करता जाएगा। और जहाँ धर्म में स्वार्थ छिपा हुआ है वो धर्म मार्ग पर नहीं चल पाएगा, न तुम धर्म मार्ग पर चला पाओगे। बिना स्वार्थ करे तपस्या वही काम करती है, बिना स्वार्थ के तपस्या काम करती है। समझो, यदि स्वार्थ से तपस्या कर ली है तो निष्फल हो जाएगा। परंतु समझिए अपनी बात को। हमें यदि मार्ग पकड़ना है तो बिना स्वार्थ के पकड़ना है। समझो, हमने ये मनुष्य गति किस लिए पार की है, इसको क्यों पाया है? नाने हम किन किन गतियों में भटक गए हैं और किन किन गतियों में हम गए हुए हैं, ये जीव ने कहाँ कहाँ जन्म लिया होगा, उसको पार करते करते मनुष्य गति मिली। और इस मनुष्य गति को हम व्यर्थ में खो देंगे तो फिर ये मिलना मुश्किल है। आज तक इस भरत क्षेत्र के अंदर किसी जीव ने, किसी ज्ञानी ने ये अपने अंदर का ज्ञान नहीं जगाया कि ये मनुष्य पद कैसे मिला, फिर मिलेगा या न मिलेगा। इसको बर्बाद मत जाने दीजिए, इसको रास्ते से मत गिरने दीजिए, हमें रास्ते पर लगाना है। <coughs> समझो, अपनी विचारधाराओं को उसने बदल दिया और रास्ते पर लग गया तो पार हो गया। समझो, बिना स्वार्थ।
इसलिए बंधु समझो अपनी बात को, खोटी अटन्नी नहीं चलती है, चौकी चलती है। यदि मैं खोटा हूँगा तो इनके पास नहीं आ पाऊंगा। तो आज भर क्षेत्र के अंदर इनके पास कोई नहीं आ पा रहा है, क्योंकि खोटे ही खोटे दिखाई देते हैं। जैसे भगवान का जब समोषण लगता है तो नाटकीय आते हैं, वो देखकर चारों तरफ चले जाते हैं। उन्हें भगवान की वाणी अच्छी नहीं लगती है। जो नाटकीय होते हैं उन्हें भगवान की वाणी अच्छी नहीं लगती है। और कितने भव्य जीव बैठकर उनकी वाणी को सुन रहे हैं, कितने ध्यान से सुन रहे हैं। जिनने भगवान की वाणी को सुना वो पार हो जाते हैं। ऐसे नाटकीय आज भरत क्षेत्र के अंदर पैदा हैं जिनने भगवान को नहीं पहचान पाया। बड़े बड़े ज्ञानियों ने। समझो बंधुओं, धर्म दिखने में पास लगता है लेकिन धर्म बहुत दूर है। समझो, कई युग बीत जाएंगे और पास में नहीं पहुंच पाओगे। और तुमने सम्यक का रास्ता पकड़ लिया।